कर दोस्तों इस वीडियो टूट्रोल में मैं आपको दिखा देंगे रेंडग पी योईस बिलिंग सोफ्ट्यूर इंस्टलेशन होने के बाद किस तरीके से हैंडिल कर देंगे जिससा फॉर एक्साप्ल हमको यह जो अपना जो दुकान का जो भी इंफरमेशन इसका अंतर डाल चाहिएं जाएंगे तो आपको सीखने के लिए क्ला है बिल्कुल क्लोस कर देंगे और इसका जो memory है हमने replace कर देंगे इसका memory कितर रहते हैं मैं दिखा देतों यह जो हमने install किया हुआ है हमने d drive में install किया था यह d drive इंस्टल किया था राइंडर का फाइल का अंदर यह जो आपने file खोल देंगे आपको इधर एक file दिखाए देंगे database यह इसका memory होती है आपको यह जो memory है right click करके इधर से copy कर देना copy करके पीछे यह जो memory नए एक folder बना दो backup रखो backup रखे इसके अंदर खोल देना और इधर पेस्ट करके मैंने इधर पेस्ट कर दिया यह राइट क्लिक करके भी आपने इधर पेस्ट कर सकता है ठीक है इसके बाद क्या करना है हमारा जो cd है cd के साथ एक यह आया हुआ है क्याना में database आया हुआ है यह ब्लांक database होती है देखो यह demo के लिए होती है देमो परपस के लिए आपको training लेने के लिए जो भी है यह demo database जो भी है आपने इधर से copy कर लाना cd का अंदर होते है ठीक है डेमो database एक कोपी करके फिर आप जाए डी फोल्डर में इधर हमारा राइंडक का फाइल था राइंडक उसका अंदर खोल देना इधर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना बात में replace कर देना ठीकिना अभी यह देखो इसका यह जो demo database का अंदर कुछ data होती है आपको training लेने के लिए और सीखने के लिए जो भी है अभी हम दुबार अपना जो राइंडक बिलिंग software खोल के देखेंगे देखो इस तरीका से डबल क्लिक करके खोल दीजिए इसमें ADMIN और 12345 करके डाल दीजिए login देखो इसका अंदर आप स्टोक जाके देखेंगे तो एक product इसका अंदर औलाडी आड करके रखा हुआ है तेखो टी शट जो है product आड़ करके रखा हुआ है और सारे इस तरीका से फूल इंफ्रमेशन इसका अंदर आ जाएंगे और जो डे बुक में जाएगे तो उदर भी आपको रिपोर्ट अगरे दिखाई देंगे, ठीके ने कितना कितना सेल किया है, क्या है, सारे इंफ्रमेशन आपको वहां दिखाई देंगे, उसके बाद आपने यह ज जाएए D folder में, आप जाएए अपना D folder, जाएए अपना D folder, जाएए अपना D folder, यह जाएए D folder में अपना जो बैक अप रखा हुआ है, उसको आपने वहां से उठा के, Ctrl C और जो भी है, राइट क्लिकर के कोपी कर दीजिए, कोपी, और अपना जो राइंटक का जो software आपने डाला हुए देखो, राइंटक, इसका अधर आपना राइट टेक लिएर के, पेस्ट कर दीजिए, पेस्ट, अभी देखो, जो पुराना मोड में वापस आया, जो, मतलब कंपनी अपने नया सुरू से खोलता है, अभी देख कुछ भी डेटास इसका अंदर हो गाई है नहीं, admin 12345, अब डाल दीजी इसका अंदर, देखो, अभी इसका स्टोक बगर देखो, कुछ भी खाली रखेंगे, देखना, कुछ भी है नहीं, अभी आप अपना कंपनी का इंफ्रोमेशन एकदम प्रोपर तरीका से डाल के, इस कुछ भाई भाई